Hello and good morning everyone. My name is Yugal Vijay Bhaisare, lecturer in Mechanical Engineering Department from NIT Polytechnic Nagpur. आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ लेक्चर नंबर 55 मतलब हमारे आज के आखिरी सेशन में। रेफ्रिजरेशन एंड AIR CONDITIONING का आज हमारा आखिरी लेक्चर है, जहाँ आज हम पढ़ने वाले हैं AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहे आपके डिपार्टमेंट के विजन और mission. Please pause the video and read it. I hope आप सभी ने इसे रीड कर लिया होगा। सो, आगे बढ़ते हैं। हमने पिछले लेक्चर में देखा था इंसुलेशंस के बारे में, तो और आज हम पढ़ने वाले हैं AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system के बारे में। ये रहे आपके programme outcomes to be achieved. तो चलिए आगे देखते हैं AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system. तो ध्यान में रखिए AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system जो है वो आपके इन चार कंपोनेंट्स के ऊपर ही वर्क करता है, ठीक है, जो हमारे वीसीआरएस सिस्टम में वर्क होते हैं। तो कौन से है वो सिस्टम, आप लोगों को सभी को पता है। चलिए थोड़ा पेन यूज कर लिया जाए। कंप्रेसर, कंडेंसर, एक्सपांशन वॉल और इवोपरेटर। देखो ये चार कंपोनेंट हमें हर जगह लगने वाले थे, ठीक है। तो AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system में भी हमें ये चार कंपोनेंट्स लगने वाले हैं, ठीक है। तो कौन से कौन से कंपोनेंट है, देखो इस प्रकार की आपकी ये डायग्राम होती है लेआउट ऑफ कार के AIR CONDITIONING system के बारे में। तो सबसे पहले आपका कंप्रेसर होता है। तो आपका कंप्रेसर कहाँ पे लगा होगा, तो आपके गाड़ी का जो इंजन होगा, आपके गाड़ी का जो इंजन होगा जहाँ पे रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर होता है, वही आपका AUTOMOBILE कार AIR CONDITIONING के लिए काम करते हैं हम लोग, ठीक है, उसी का हम लोग उपयोग करते हैं। उसके बाद वहाँ से जो रेफ्रिजरेंट जाएगा वो कहाँ पे जाएगा, आपके एक कंडेंसर में जाएगा। और कंडेंसर कहाँ लगा होता है, तो आपके, आपके गाड़ी का जो रेडिएटर होता है, आपके गाड़ी में जो रेडिएटर लगा होता है सामने में, वहाँ पे हम लोग कंडेंसर लगाते हैं, ठीक है, ताकि क्या हो जाए कि नेचुरल जो हवा आ रही है, नेचुरल हवा से क्या हो जाएगा, आपका जो भी रेफ्रिजरेंट है वो ठंडा हो जाएगा। साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे फैन भी लगाते हैं, मतलब नेचुरल प्लस फोर्स दोनों ड्रॉट से क्या होगा, आपका जो कंडेंसेशन है वो क्या हो जाएगा, वहाँ पे आपका कंडेंसेशन हो जाएगा, ठीक है। कंडेंस हुआ जो लिक्विड रहेगा वो कहाँ पे जाएगा, सबसे पहले फिल्टर में होगा। फिल्टर में जाने के बाद क्या होगा, वो उसको हम लोग क्या करेंगे, ड्राई कर लेंगे, ठीक है, और रिसीवर में वो क्या होगा, जमा हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा हम लोग उसका प्रेशर मेजर करने के बाद हम लोग उसको कहाँ पे भेजेंगे, आपके थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल में। थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल में क्या करेंगे हम लोग, थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल में भेजने के बाद क्या होगा, उसका प्रेशर रिड्यूस होगा, है ना, मेन काम तो वही है, उसका प्रेशर रिड्यूस होगा। और कितना अमाउंट ऑफ आपको रेफ्रिजरेंट की आवश्यकता हो रही है, कितना amount of mass flow rate का आपको एयर वहाँ पे आवश्यक हो रहा है, वो भी ये डिसाइड करेगा, ठीक है, थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल। जनरली आजकल जो लोग यूज कर रहे हैं वो थर्मोस्टेटिक एक्सपांशन वॉल ना यूज करते हुए हम लोग वहाँ पे एक ऑरिफिस मीटर यूज करते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखिए आजकल AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system में क्या यूज हो रहा है, तो ऑरिफिस मीटर यूज हो रहा है, ठीक है। और फिर उसके बाद आपके अंदर में मतलब आपके डैशबोर्ड सिस्टम में जो यूज़ होगा वो क्या लगेगा, वहाँ पे आपका एवोपरेटर लगा होगा। इवोपरेटर अगेन क्या करेगा, आपके कार के अंदर जितनी भी एयर होगी उसको सक करेगा, उसकी हीट को सक करेगा और आपकी उसी हीट को ट्रांसफ़र करते हुए क्या करेगा, उसको ठंडी हवा में कन्वर्ट कर देगा और वापस से आपके कार में भेज देगा। ठीक है, वही हवा, वही जो आपका रेफ्रिजरेंट है वो वापस से कहाँ पे चले जाएगा, कंप्रेसर में चले जाएगा और ये प्रोसेस जो है कंटिन्यूसली चालू रहेंगी। I hope automobile air conditioning system सभी को समझ में आ गया होगा। आपको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैंने नोट्स में भी इसको प्रोवाइड कर दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या ज़रूरत पड़ती है भैया हमको AUTOMOBILE AIR CONDITIONING SYSTEM की? ठीक है, क्या ज़रूरत पड़ती है? तो देखो जो हीट आ रही है सन से डायरेक्टली आ रही है, वो आपके रूफ से आएँगी कार में या फिर विंडोज से आएँगी, तो क्या होगा, आपके कार के अंदर में बहुत ज़्यादा हीटअप तैयार हो जाएँगी। ठीक है, और बहुत ज़्यादा अगर हीट तैयार होगी तो आपको खुद को गाड़ी चलाने में क्या होगा, बहुत चिड़चिड़ाहट पर महसूस होगा। तो इसलिए हमें क्या होगा, कार में AUTOMOBILE AIR CONDITIONING SYSTEM की आवश्यकता पड़ती है। Engine heat through the dash panel, ठीक है, डैश पैनल से क्या होता है, सामने से इंजन से क्या होता है, हीट जो है वो ट्रांसफर होती है। ठीक है, इंजन से अगर हीट ट्रांसफर होती है तो उससे भी क्या होगा, हमें बहुत ही बेकार महसूस होता है। अगर किसी ने बसों में ट्रैवल किया होगा तो बसों में अगर आप सामने के सेक्शन में बैठते हो तो क्या होगा, आपको इंजन से हीट वहाँ पे देखना बहुत ज़्यादा हीट आती है। ठीक है, तो इसीलिए अगर आप कार में भी ऐसा ना एक्सपीरियंस करना चाहो तो क्या करेंगे हम लोग वहाँ पे AIR CONDITIONING SYSTEM use करेंगे। उसके बाद एग्जॉस्ट सिस्टम, आपके गाड़ी का जो एग्जॉस्ट सिस्टम होता है वहाँ से भी जो एयर धुआँ निकल रहा है वहाँ से भी क्या होगी, हीट तैयार होती है, तो वो भी क्या होगा आपके लिए थोड़ा सा हानिकारक होगा, इसलिए हम लोग वहाँ पे AIR CONDITIONING SYSTEM लगाएँगे। Heat from hot pavement conducted through the floor panels, तो आपका जो पैनल्स होता है वो भी क्या होता है, हॉट होता है, तो उससे भी हीट आएगा कंडक्शन के थ्रू, तो इसीलिए हम लोग वहाँ पे एसी लगाएँगे। हीट रेडिएटेड बाय पैसेंजर्स, आप लोग कितने लोग बैठे हो, चार लोग की गाड़ी है, पाँच लोग छह लोग ठूस ठूस के बैठे रहोगे तो क्या होगा, आप लोग उतनी ज़्यादा रेडिएशन हीट वहाँ पे छोड़ोगे, उतना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ोगे, तो उसको तो आपको क्लीन करना पड़ेगा ना भैया। तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, AIR CONDITIONING SYSTEM वहाँ पे लगाएँगे। जो भी हम लोग लोगों को डिस्कम्फर्ट ना हो, ठीक है, टेम्परेचर बराबर से मेंटेन रहे, इसीलिए हम लोग जनरली मोटा मोटा में हम लोग क्या करेंगे, AIR CONDITIONING SYSTEM use कर रहे हैं। ओके, क्लियर है? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। प्रिकॉशंस टू बी टेकन, तो इतना हम लोगों ने बड़बड़ कर लिया AIR CONDITIONING SYSTEM, refrigeration system के बारे में, तो भैया क्या क्या अपने को प्रिकॉशंस लेने चाहिए, तो ये तो हमने पढ़ा ही नहीं, तो ये हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहला, operate the AIR CONDITIONING periodically और at least once in a week to keep the internal parts lubricated as well as the prevent the hoses from the hardening. तो आपके जो अभी AIR CONDITIONING SYSTEM जो भी हम बार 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 यूज कर रहे हैं, तो उनको आपको लुब्रिकेट करना ज़रूरी होता है। हफ्ते में एक बार तो भी आप लोग उसको क्या करें, लुब्रिकेट किए कीजिए।
Do not switch on the AC at high speed which may result the casing of the compressor. तो देखो आप लोग क्या करते हो, एसी को स्विच ऑन कर लेते हो बहुत ही ज़्यादा हाई स्पीड से डायरेक्टली, तो क्या होता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा लोड पड़ जाता है, कंप्रेसर के ऊपर लोड पड़ गया तो उसके जलने के, उसके अंदर की जो केसिंग है, वाइंडिंग है, वो जलने की बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाती है। Do not stick anything into the air outlet or air inlet as it is a dangerous and it can cause injuries or damage. Air outlet जो है वो या फिर एयर इनलेट जो है उसके ऊपर में कुछ भी कचरा आप चिपकाने की कोशिश ना करें, वरना आपका AIR CONDITIONING SYSTEM खराब हो जाएगा। Avoid exposing a body directly into the continuous air flow for a long period, it, it is not good for health. हमेशा ही हमेशा आप लोग जो है एसी के सामने ना बैठे रहे, ताकि वरना क्या हो सकता है आपकी हेल्थ के ऊपर भी खराब असर हो सकता है। Avoid placing any obstacle near the inlet और outlet. If inlet और outlet is block it may causes damage the unit. तो आपके जो एसी का इनलेट और आउटलेट सिस्टम है उसके सामने में कुछ भी ऑब्स्टेकल ना रखें, अदरवाइज क्या होगा उसका इनलेट या आउटलेट अगर क्लोज हो गया तो उसकी वजह से क्या होगा बाकी के जो सिस्टम है आपके वो काम करना बंद कर देंगे, है ना, वो बराबर से काम नहीं करेंगे तो क्या होगा आपका यूनिट ही खराब हो सकता है, ठीक है। Do not run और stop the unit frequently. If unit is run और stop more than 4 to 5 times in an hour it may cause damage to the unit, ठीक है। कंटिन्यूसली बार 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 आप बंद चालू बंद चालू मत कीजिए अपने भी जो भी यूनिट को चार से पाँच बार, अ, चार से पाँच बार एक ही आवर में, तो क्या होगा, नहीं तो आपका, अ, जो एसी है वो खराब हो सकता है। The air filter should be cleaned at least once और 2 वीक्स, ठीक है। तो 2 हफ्तों में या फिर एक हफ्ते में आप लोग आपका जो एयर फिल्टर है उसको आप चेंज करते रहे ताकि आपकी जो हवा है वो हमेशा फिल्टर होते हुए आए आपको और अच्छी हवा दे सके। The unit is clean, set the selector switch off position, ठीक है। जब भी आप उसको यूनिट को क्लीन कर रहे हो आप हमेशा ध्यान में रखिए आपका जो यूनिट रहेगा वो स्विच ऑफ पोजीशन में होना चाहिए, स्विच ऑन पोजीशन में हाथ नहीं लगाना, बहुत जोर का झटका पड़ता है। Okay, never operate AC on heater with, never operate AC with heater on. तो हीटर ऑन जब भी रहेगा तो एसी को आप लोग यूज ना करें, ठीक है। Do not charge the refrigerant in the AC system before flushing, ठीक है। तो जब भी आप इसको चार्जिंग कर रहे हो, अ, एसी को जब भी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग करते हैं हम लोग, तो चार्जिंग करते समय हमेशा पहले फ्लश कर दीजिए, मतलब पहले उसको डिस्चार्ज कर दीजिए, जितनी भी उसमें कचरा है वो सब निकाल दीजिए, उसके बाद आप उसको चार्ज कीजिए, ठीक है। तो ये कुछ प्रिकॉशंस है जो हमें AIR CONDITIONING SYSTEM और रेफ्रिजरेशन सिस्टम यूज करते समय, अ, लेने चाहिए। अब हम देखते हैं ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम। तो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम यानी क्या, देखो इस प्रकार का आपका यूनिट है, ओके। सो इसमें होता क्या है, <clears throat> एक सिस्टम है एमसी यूनिट, ठीक है, ये क्या करेगा, आप लोग अगर नहीं चाहते हो कि मैं बार बार यार टेम्परेचर सेट करूँ, तो ये क्या करेगा, ये जो एमसी यूनिट क्या करेगा, आपके आसपास का जो सराउंडिंग है उसकी ह्यूमिडिटी, उसका टेम्परेचर, ठीक है, और आपको कितना टेम्परेचर महसूस होना चाहिए, ये सारा का सारा सेंस कर लेगा और उस हिसाब से वो अपने आप ही क्या करेगा, आपके रूम में उतना से, उतना जो ह्यूमिडिटी टेम्परेचर है उसको सेट कर देगा और आपके रूम में भेज देगा। सिंपल है, ठीक है। आप उसको मैनुअली भी ऑपरेट कर सकते हो, ठीक है। तो देखो बहुत ही सिंपल सा यूनिट है यार। देखो एक यूज़र टेम्परेचर, देखो एक एमसी यूनिट है, एमसी यूनिट को आप लोग अपने हाथों से भी आ, कर सकते हो, ठीक है, ऑपरेट कर सकते हो। उसके बाद में वो जो आपने भी ऑपरेट किया वो आपको एलसीडी पे दिखेगा, एलसीडी पे दिखेगा, उतना करंट यहाँ पे ड्राइव होगा और आपके जो रूम है, आपके रूम में क्या होगा, आपके एयर कंडीशनिंग यूनिट में उतना एयर वो आपको छोड़ देगा, ठीक है, उतने वो कंट्रोल्स एक्चुएटर्स उसको ओपन कर देगा, ठीक है। या फिर अगर आप मैनुअली ना करना चाहो तो ये एमसी यूनिट क्या करता है, इतना होशियार होता है, ये क्या करता है, आपके रूम की ह्यूमिडिटी, आपके कैबिन का टेम्परेचर और एक्सटर्नल टेम्परेचर, मतलब बाहर के जो टेम्परेचर है सभी को वो मेजर कर लेता है। आपको कितना अच्छा, आपको ह्यूमन बॉडी को कितना अच्छा लगेगा उसको अच्छे से सेंस कर लेता है और फिर उस हिसाब से वो अपने आप ही वो करंट ड्राइव करके एक्चुएटर्स ओपन करेगा और आपके रूम में उतनी एयर वो भेज देगा। तो ये सिंपल सा यूनिट है ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। I hope सभी को आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। यूनिट आउटकम्स क्या अचीव हुए, हमने AUTOMOBILE AIR CONDITIONING सिस्टम के बारे में पढ़ा। आज के लेक्चर में हमने देखे AUTOMOBILE AIR CONDITIONING सिस्टम को किस प्रकार से डिस्क्राइब किया जाता है और ये रहे आपके program outcomes to be achieved. Question किस प्रकार से पूछेगा आपको एमएसबीटी, तो वो पूछेगा आपको डिस्क्राइब करो neat sketch of AUTOMOBILE AIR CONDITIONING system के बारे में। कंपोनेंट लिखो बोलेगा AUTOMOBILE AIR CONDITIONING सिस्टम के बारे में, उसके फंक्शंस लिखो बोलेगा, ठीक है। So thank you very much, आप लोगों ने इतना पेशेंसली छः के छः यूनिट मेरे साथ चलाया, ठीक है, यूज़ किया। मैं युगल भैसारे आप सभी का तहे दिल से thank you कहना चाहूँगा। ये जो बंदा यहाँ पे दिख रहा है आपको, मैं Yugal Bhaisare, lecturer in mechanical engineering department from NIT Polytechnic Nagpur, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक कह रहा हूँ आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, आप लोग बेस्ट ही दोगे। और लास्ट में आप सभी से बस एक रिक्वेस्ट है कि आपको मेरा पढ़ाना कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा तो अच्छा लिखिए, अगर बुरा लगा तो प्लीज़ बुरा लिखिए ताकि मैं उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकूँ, ठीक है। जैसा भी लगा आप प्लीज़ उसको कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए, मैं बिल्कुल उसे पढ़ूँगा और खुद में इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए keep learning, happy learning and bye bye once again.